Hello students and learners, welcome to the Brain Box Tutorials. मैं हूँ तुमारी टीचर प्रियांका. आज हम करेंगे triangle and its property का ही next part. Now, इस part में हमने पहले part में किया था triangle और उसकी properties क्या होती है? वो सारे part उसे related sums किये. अब हम करेंगे properties पर कुछ special triangles की, right? तो ये special triangles क्या है, इनकी property थोड़ी से अलग कैसे होती है, वो part हम करेंगे. और उसके अलावा triangle की भी एक special property करेंगे, जो normally कोई भी triangle में हम use कर सकते हैं. तो आज की वीडियो में ये सारी चीजे, ये सारी topics हम cover करेंगे. तो चलो start करते हैं ये topic. तो हमारा पहला special triangle आता है, आईसोसेलेस triangle. आईसोसेलेस triangle में ऐसी क्या speciality होती है? जो normal इसकी property है, वो ये कि any two sides are equal. तीन में से दो sides कोई equal होतें. तो वो कुछ ऐसा दिखता है. अब उसकी special property है ये दो. पहला लिखा है, in a triangle, the angle opposite equal sides are equal. इसका मतलब क्या है? equal sides के opposite में जो दो angles हैं, वो भी equal होंगे. तो हम देखते हैं, यहाँ पे हमारा एक आईसोसेलेस triangle है, जिसका नाम है PQR. PQR में PQ और PR equal हैं, यह sign दिया वाया है, यह एक sign है, यह बताने के लिए कि यह दोनो sides equal है. अब property में लिखा है कि equal side के opposite में angles होंगे, वो भी equal होंगे. तो यह जो side है PQ, इसके opposite में angle है R, और PR के opposite में angle है Q. इसका मतलग क्योंकि यह दोनो sides equal है, तो angle Q और angle R भी equal होंगे. अब ही इसको पहचाने का एक और तरीका है, अगर तुम्हें ऐसे समझ में आ रहे हैं कि इस side के opposite में कौन सा angle है, और इस side के opposite में कौन सा angle है, तो यह दोनों equal होंगे, तब तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो एक और तरीका है, यह दोनों angle, कौन से दोनों angle equal होंगे, तो हम ऐसे भी देख सकते हैं, कि कौन सा unequal side है इसमें, QR, और QR में दो point है, एक इधर Q और एक इधर R, बस एक इधर Q और एक इधर R के यह जो दो angle है, यह दोनों angle equal होंगे, वो अपने आप angle opposite to equal sides हो जाता है, तो पहली property यह हो गई, कि equal side के opposite के angle equal होंगे, दूसरी property इसकी just opposite है, इसमें लिखा है, in a triangle, the sides opposite equal angles are equal, अब मान लो, तुम्हें यह नहीं बता कि यह दोनों side equal है, बस दिया वाया है कि ABC एक triangle है, और उसमें दे दिया, sorry, PQR एक triangle है, और इसमें दे दिया कि angle Q और angle are equal है, that's it, तो अगर angle Q और angle are equal है, इसका मतलब तुम लोग यह प्रूफ कर सकते हो, कि यह एक isocellus triangle है, कैसे, बस यह property लिख देना, कि property है, that the sides opposite to equal angles are always equal, तो इसके opposite में यह side है, और इसके opposite में यह sides है, दो side equal हो गए, that means it's an isocellus triangle, तो यह property हमको बहुत बार use करेंगे हम, value निकालनी होगी angle की, उसमें भी काम आएगा, और अगर प्रूफ करना हुआ कि यह isocellus triangle है, तो यह दोनों property यूज होती है, तो इन दोनों property को learn कर लो, because हमको reason में लिखना पड़ो, तो अब देखते हैं, दूसरा special triangle कौन सा है, ना हमारा दूसरा special triangle है, isocellus right angled triangle, यानि एक ऐसा triangle जिसमें दो चीजे यूज हो रही है, triangle based on side भी है, isocellus और right angle, दोनों कैसे होंगे, तो वो triangle कुछ ऐसा दिखता है, एक तो right angle triangle बनाओ तूं, तो यहां समदो है right angle है, right angle मतलब 90 degree है, और right angle को बनाते वे, जो दो side है, right angle में यहां जुड़ते वे, जो दो side है, तो एक यह, और दूसरा यह, इनको legs भी बोलते हैं, legs of right angle, तो right angle के जो legs हैं, यह दोनों equal होंगे, इसके right angle के जो opposite वाली side होते हैं, इसको hypotenuse बोलते है, hypotenuse is the longest side of the triangle, वो तो कभी किसे से equal हो नहीं सकता, तो obviously जो बचे वे हैं, legs of right angle वही दोनों equal होते हैं, so isosilis right angle triangle ऐसा होगा, right angle से सटे वे दो equal हैं, और इसकी values भी, क्योंकि यह दोनों sides equal हैं, यानि यह दोनों angle भी equal होंगे, अगीन यह दोनों angle क्यों equal होंगे, हमने isosilis triangle की property उसकी कि angle opposite to equal sides are equal, right, या फिर तुम दूसरी property, जो दूसरा जो तरीका जो मैंने बोला था, कि जो un-equal side है, बस उसके दोनों corner पे जो दो angle बन रहे वो दोनों equal होंगे, वैसे भी सोच सकते हो, right, और क्योंकि यह दोनों angle equal है, अब हमें पता है, तीनों angle मिल करके कितना बनाते है, 180 degree यह भी triangle की property तुमने की है, इसमें यह 90 degree है, तो बचा कितना, 180 degree में से एक angle 90 degree हटा दिया, तो बचता है 90 degree, यानि यह और यह जो दो equal angle है, यह मिलके 90 बनाते हैं, दोनों equal है, तो divided by 2 करो, तो आएगा 45, इसका मतलब यह दोनों angle होंगे, 45 degree, 45 degree, यानि आइसो सेल इस right angle, triangle में हमेशा यही तीनों angles हमको मिलते हैं, एक होता है 90, 45, 45, यह fixer, अभी तीसरा देखते हैं, तीसरा special triangle, अब आता है हमारा equilateral triangle, equilateral मतलब तीनों sides equal है, इसकी speciality क्या है, तो यह equilateral triangle चलो हमने बनाया, A, B, C, ओके, हम क्या कर रहे हैं, हम कर रहे हैं, angle property of special triangle, तो equilateral triangle एक special triangle तो है, यह अब इसकी angle property क्या है, यानि हम देखो, जितने भी part किये, हमने भली isosalase किया, right angle किया, और आभी equilateral करने वाले हैं, angle के बारे में ही कुछ relation कर रहे हैं, तो इसलिए angle property, now equilateral triangle है, मतलब तीनों ही sides equal है, और यही reason है, angles क्या होते हैं, तीनों ही angles equal होते हैं, और हमको पता यह तीनों angle मिलके कितना बना रहे हैं, 180, और तीनों ही बराबर हैं, तो 180 degree को तीन equal parts में divide करो, आएगा 60 degree, यानि यह तीनों angle हमेशा equilateral triangle में, 60, 60, 60, यह होता है, यह चुटी-चुटी चीज़े हैं, याद रखो, यह सारे हम जब sums करेंगे तो बहुत-बहुत helpful होते हैं, ओके, तो लेट सॉल फ्यू sums related to the property which we have just done, तो पहला है, अच्छे यह क्या है, find the value of x in each, तो हमाई पास दो है, दोनों में हमको x की value निकालनी है, पहला triangle दियावा है, सी और कुछ नहीं दियावा पर हम figure से समझ सकते हैं, यह कैसा triangle है, यहाँ दो equal का sign दियावा है, यह isosilis triangle है, जहाँ PQ और PR equal sides हैं, हमें यहाँ इसकी x की value निकालनी है, तो x की value निकालेंगे और एक degree if, पी जो है, यह 70 degree दिया है, now हम property यूज करते हैं कि equal sides के opposite में जो angle होते हैं, वो भी equal होते हैं, क्या था वो, कि angles opposite to equal sides are also equal, यानि इसके opposite में यह angle है, x वाला, और इसके opposite में यह angle है, इधर q, so q और r तो equal होंगे, और बचा यह P जो already दिया है, 70 degree, तो हम कैसे निकालेंगे, सबसे पहले हम ऐसा बोलते हैं, कि बचेवे angle है कितना, उनका sum कितना है, वो निकालते हैं, तो we will write that angle P plus angle Q plus angle R makes 180 degree, रीजन दोगे, sum of angles in a triangle is 180 degree, ठीक है, so P था 70, plus Q plus R is 180 degree, यानि कि angle Q plus angle R हमको मिल गया, 110 degree, चलो यह तो पाठ हो गया, now next है कि Q और R equal है, उसका भी reason देना पड़ेगा, तो we will write angle Q is equal to angle R, reason क्या दोगे, वही जो property हमने अभी की थी, that angles opposite two equal sides are equal, therefore angle R यानि कि X, यह कितना होगा, 110 को दो equal part में divide करना है, divided by 2, so यह हुआ हमारा 55 degree, तो हमारा X आ गया, therefore X is equal to 55 degree, correct है, so हमने यहाँ दो property यूज़ कर दी, तो हमेशे याद रखो, जितनी भी property यूज़ हो रही है, भली वो इस exercise की हो, पहले exercise की हो, या पहले किसी chapter की हो, लेकिन property यूज़ हो रही है, थ्योर हम यूज़ हो रहा है, okay, now second देखो, second है, A, B, C, एक triangle दिया है, C को थोड़ा extend कर दिया, तो यहाँ पे एक C का exterior angle भी बन गया, okay, exterior angle की property शायद यूज़ हो जाए, उसके बाद में, A, B और B, C, यह दो equal sides दिये वे हैं, यहाँ देखो, sign है, इसका मतलब यह isocellus triangle है, तो कौन से दो angle equal है, वो भी देख लो, angles opposite to equal side, इसके opposite में यह angle है, और A, B के opposite में यह angle है, तो angle A और angle C, जो मैंने black marker से किया, यह दोनो angle equal है, ओके, पड़ हमको निकालनी है, यह जो unequal है, X, इसकी value, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो यह C को निकालना easy है, because D और C मिलके एक linear pair बनाते हैं, total में 180, तो हम सबसे पहले यह लिखते हैं, we will write now angle का पूरा नाम लो, तो angle A, C, D, plus जो triangle वाला C है, 144 degree, बस हम एंगल की value डाल रहे है, plus angle ACB is equal to 180 degree, यानि angle ACB तो हमारा आ गया कितना, 180 minus 144, 36 degree, correct है, यह आ गया हमारा 36, अब क्योंकि equal है, तो हमको यह भी पता चल गया, यह भी 36 है, तो हम लिखेंगे, therefore angle A, या पूरा नाम दे दो, BAC is equal to 36 degree, क्यों है, reason 2, वापस यह सेम जो हमने लिखा था, कि angles opposite to equal sides are equal, plus simple, अब हमें यह भी 36, यह भी 36, तो तीसरा तो हमें पता है, कि कितना आएगा value, क्योंकि sum of angle of triangle is 180 degree, वैसे भी निकाल सकते हो, एक और तरीका है, हमने यह भी किया था, that exterior angle is equal to sum of opposite interior angle, तो देखो, यह 144 degree है, यह किन दोनों को मिलके बना है, A और B को, तुम वैसे भी B निकाल सकते हो, कोई भी एक reason हमको use करना है, तो मैं कुछ भी reason use कर लेती हूँ, तो हम लिखेंगे, therefore angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree, मैंने reason दिया, यह sum वाला, sum of angles of triangle is 180 degree, अब इसमें हमको A पता है, 36 value डालो, B नहीं पता, X लिख दो, C 36 है, मिलके बनाते हैं, 180, तो हमारी value X की कितनी आई, 180 minus 36 plus 36 कितना होता है, 72, so value आगई, 108 degree, तो हमारा X जो है, वो होगा, 108 degree, और अगर exterior वाले से करते हैं, तो 144 minus 36 करते, तो भी आथा 108 degree, बस बहुत चारी तरीके होते हैं, property use करो, हमारा next sum जो है, वो दिखते हैं क्या है, find the value of variables, यानि कि X से जादा, X, Y, Z, ऐसा कुछ होगा, so variables in each, यह हमारा पास triangle ABC, उसको extend करके, एक और triangle बनाया, इधर X की value निकालनी है, इधर Y की value निकालनी है, यहाँ यह sign दिया वाया है, यह sign का मतलब हो था, यह 90 degree angle A, उसके अलावा, इस triangle में, ABC में, AB और AC equal है, AB, AC equal है और एक 90 degree है, मतलब यह एक isosilis right angled triangle है, यह 90 है, बाकी दोनों equal होंगे, हमें पता चल गया कितने हैं, 45, 45, बड़ हम इसको properly, property के साथ लिखेंगे, तो चलो पहले X की तो value लिख दे, फिर हम Y के बारे में सूचते हैं, तो हम लोग सबसे पहला part करेंगे, जो triangle देखे हो, उसका नाम लिख लो, तो in triangle ABC, angle B is equal to angle C, reason देदो, same angles opposite to equal sides are equal, यह हर बार प्रॉपर्टी लिखना बोरिंग लग सकता है, बर्ट नहीं लिखोगे, तो marks चले जाएंगे, इसलिए प्रॉपर्टी तो बताने ही पड़ेगी, क्या है, क्या नहीं है, ओके, angle B और angle C equal है, इसका मतलब, angle A 90 degree है, तो हम लिखेंगे, angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree होता है, इसका reason भी हमें पता है, that sum of angles in a triangle is 180 degree, ओके, so angle A 90 है, B और C दोनों equal है, तो अगर C X है, तो हम B B X ही ले ले, तो दोनों ही तो X है, 180 degree, 90 plus 2 X is equal to 180 degree, so 2 X will be 180 minus 90, that will be 90, so X will be 90 by 245, now we knew, according to the property, that both angles will come 45 degree, but we cannot straight away write like that, तो हमको यह तो लिखना ही पड़ेगा, इस तरीके से, कि यह 45 degree आया कैसे, तो हमारी X की value तो आ गई, यहाँ चलो मैं अगर X घटा के लिख दू, क्या पता काम आ जाए, तो मैंने यह दोनों values निकाल दिये 45, अब आते हैं Y की तरफ, तो Y जो जिस triangle में है, अगर मैं यह छोटा triangle लो, A, C, D, A, C, D एक triangle है, इसमें भी यह दो sides equal है, और यह दो sides equal है, मतलब कौन से दो angle equal है, तो side के opposite में, मतलब इसके opposite में यह वाला angle, और इसके opposite में यह Y, यह Y और यह angle तो equal हो गए, ओके, और बचा यह वाला angle, C का इधर वाला part, यह हम निकाल सकते हैं, 45 degree से, इसको linear pair मान करके, तो अगर मैं इसको linear pair मान करके, इसकी value निकालू, तो यह किस triangle की बात करें, इसलिए हम पहले वो लिख देते हैं, ठीक है, मैं इधर कर देती हूं इस sum को, तो clearly दिखाई देगा, तो we will write in triangle ACD, angle C is equal to 180 degree minus 45, reason हम देंगे, बहुत simple सा linear pair, so linear pair के कारण, इसकी value क्या आ गई, 135 degree, चलो, C तो पता चल गए, अब तो बहुत easy है, यह दोनों equal है, बिल्कुल same part हम लिख रहे हैं, C, angle A और angle C, sorry, angle D equal है, यह दोनों angle equal है, reason हमने क्या दिया, ISOCLEC angle की property, यानि same लिखना है, अब ACD मिल करके कितना बनाते हैं, 180 degree, तो इसको बिदेखो ऐसे कर सकते हो, यह Y, यह Y, यह एक triangle है, और इसका exterior angle है यह रहा, 45 degree, तो exterior angle is equal to sum of opposite interior angle, मतलब दोनों Y मिल करके बनाएंगे, 45 वैसे भी कर सकते हो, और 3 angle मिल के 180 बनाते हैं, अंदर के वैसे भी कर सकते हो, जैसा भी करो, तो चलो इस बार मैं exterior angle से करती हूँ, तो मैं लिखूंगी कि 45 degree is equal to angle, पूरा नाम लिख देती हूँ, CAD plus angle ADC, इसका reason क्या है, exterior angle is equal to opposite interior angles, opposite interior नहीं, sorry, equal to sum of opposite interior angle, तो 45 degree क्या होगा, Y plus Y, मतलब 45 degree क्या हुआ, 2Y, तो Y की value क्या हुई, 45 divided by 2, पॉइंट में अंसर छोड़ दो, 22.5 degree, तो हमें Y की value आगी, कितनी आहीं, 22.5, यही Y बुला था, तो यहां लिखने के ज़रत नहीं, क्लियर है, next sum, find the value of variables यह है, ओहो, इस बार बहुत सारे information दिये वे हैं, और X, Y, Z, तीन की value निकालनी है, और भी कुछ-कुछ information है, तो मैं एक बार clearly लिख लेती हूँ, मुझे क्या-क्या information मिले है, तो देखो, यह parallel का sign है, इधर और इधर, ठीक है, तो यानि एक तो दिया वाए है कि, AB is parallel to CD, यह पहली information है, ओके, दूसरी information मुझे दिया वाए है, यह equal का sign है, AD और CD में, मतलब मुझे दूसरा information यह है, कि AD और CD equal है, और angles क्या-क्या value दिये वे हैं, तो एक मुझे इस angle 35, यानि DAC की value दिवी है, तो DAC जो है, यह है 35 degree, और इधर यह B, जिसका मैं पूरा नाम लिखूँ तो आता है, अंगल ABC, यह 68 degree दिया वाए, इतनी information हमारे पास है, ओके, नाव हमें XYZ की value निकालनी है, तो हम सबसे पहले देखते है, कौनसा हमारे लिए easy है, तो easy है हमारा, यह ADC triangle में से X निकालना, because एक value DV है, और यह दोनों sides equal है, यह भी दिये वे, now see, two sides are equal, तो same हमारा है, हमारा angle opposite to equal sides are equal, तो 35 degree, इस side के opposite में यह वाला angle है, C वाला, और इस side के opposite यह 35 है, यह दोनों equal है, मतलि यह भी हमें 35 मिल जाएगा, और दो angle पता है, तो X बहुत आराम से निकल जाएगा, ओके, हम इसके लिए लिखेंगे कैसे हैं, same steps है, कौनसा triangle यूज करें हो, सबसे पहले लिखतो, so in triangle ADC, देखो, एक ही triangle हो, अगर सम में तो नहीं लिखना पड़ता, बड़ इतने सारे triangle और ऐसा figure हो, तो प्रॉपरली पताना चाहिए, कि हम किस triangle को करें, तो teacher उसी पर focus करेगा, now, in triangle ADC, सबसे पहले बताओ, यह दोनों angle equal है, तो तुम बताओगे कि AD is equal to CD, therefore, angle A is equal to angle C, reason दे दो, angles opposite to equal sides are equal, हो गया, तो देर्फोर, angle A plus angle D plus angle C is equal to 180 degree, इसका reason है, sum of angles in triangle is 180 degree, ओकी, angle A था 35, angle D है X, angle C आया 35, total होता है 180, तो हमारा क्या आया, X plus 70 makes 180, so X will be 110 degree, हमें यह X आ गया, तो हम X की value यह लिख दें figure में, 110 degree, ओके, अब आते हैं, य और Z की बारी, तो देखो, क्या निकालना easy है, Y, यह लोगे triangle ने ABC, इसमें 1 है 68, बाकी दोनों की value नहीं पता, बट साथी साथ, कोई equal भी नहीं है, मतलब हम बहुत easily तो नहीं निकाल पाएंगे, हमने अभी तक एक चीज यूज ने किया, वो है कि यह AB और CD parallel है, तो parallel line के कुछ property यूज़ कर सकते हैं, तो अभी ध्यान से देखें, अगर यह AB और CD parallel lines है, AC is transversal, therefore यह Y और यह 35 alternate interior angles हैं, यह दोनों equal होंगे, because alternate interior angles are equal, तो हम इस पार्ट में ऐसे लिखेंगे, कि क्या parallel है वो बता दो, AB is parallel to CD, and transversal क्या है, AC, so AC is transversal, therefore, Y is equal to 35 degree, reason दे दो, alternate interior angle हो गया, Y की value भी आ गई, चलो हैं लिख दें, यह भी 35 आ गया, अब बचा Z जो बहुत easy है निकालना, because दो value पता है, तो तीसरा निकाल सकते हैं, so हम लिखेंगे, in triangle ABC, A plus B plus C is equal to 180 degree, reason सेम देना मैं अभी नहीं लिख रही होगा, sum of angles of triangle is 180 degree, so angle A पता है, B पता है, तो 35 plus 68 plus Z makes 180, so इन दोनों को जोड़ें, 103 plus Z makes 180, so Z will be 180 degree minus 103 degree, that will be 77 degrees value आगई, इतने सारे sums करने के बाद, I hope ये part पूरा clear हो गया होगा, बहुत interesting है, बस ध्यान रखना कि हमें property लिखने पड़ती है, practice करते रहो, बिल्कुल अच्छे से होगा, don't worry, बहुत बहुत easy chapter है, ठीक है, so at least 5 sums a day करना है, जादा करोगे, तो बहुत ही मज़ा आ जाएगा, तो अब मैं जल्दी नया वीडियो अपलोड करूँगी, तब तक के लिए keep on practicing the sums, मेरे चैनल को अगर subscribe नहीं किया, तो subscribe it, और अगर ये वीडियो अच्छा लग रहा है, तो like भी करो, कुछ comment भी करो, अपने friends के साथ share करो, उन्हें भी बताओ, उन्हें भी बढ़ने का मौका दो, तब तक के लिए, बबाई, जैहन,